Hey everyone, welcome back to my channel. Episode शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो एपिसोड 18 की शुरुआत में हम देखते हैं कि सुरासिट सिमाला के गायब होने पर बहुत परेशान हो रहा होता है और वो सिमाला को बार बार कॉल कर रहा होता है, पर सिमाला रिसीव नहीं कर रही होती है। तभी सुरासिट की मॉम वहाँ आकर उसे कहती है कि तुम अभी भी उसी के बारे में सोच रहे हो, तुम्हारा प्रोजेक्ट टर्मिनेट हो चुका है, सिमाला तुम्हें धोखा देकर भाग गई है, तो वो उसका प्लान था। तो सुरासिट कहता है आप गरीब लोगों के बारे में ऐसे क्यों कहते हो, उसकी कुछ मजबूरी होगी। तो मॉम कहती है कि वो गरीब है तो उन्हें हार्ड वर्क से पैसे कमाने चाहिए, पर सुरासिट उनकी नहीं सुनता और झगड़ने लगता है कि आप ही की वजह से वो दूर चली गई होगी। तो मॉम समझाती है कि मैं इसके पीछे नहीं हूँ, पर सुरासिट कहता है कि आप मुझे सिमाला को ढूंढने से नहीं रोक सकते और वहाँ से चला जाता है। तो मॉम फ्रस्ट्रेट हो जाती है। जाते वक्त सुरासिट वार्डोम से मिलता है और उससे पूछता है कि क्या तुम्हें पता है सिमाला कहाँ है, वो फ़ोन नहीं रिसीव कर रही। तो वार्डोम कहता है मैं भी उसे ट्राई कर रहा था, मेरा भी फ़ोन रिसीव नहीं कर रही है, अगर मुझे पता लगता है तो मैं तुम्हें बता दूंगा। फिर हम देखते हैं कि वार्डोम सुरासिट की मॉम से कहता है कि सिमाला के गायब होने के पीछे मैं ही हूँ, ताकि वो दोनों मिल ना पाए। तो सुरासिट की मॉम पूछती है कि सिमाला कहाँ है, तो वार्डोम कहता है वो तुम्हें जानने की ज़रूरत नहीं है। तो सुरासिट की मॉम कहती है कि तुम ये सब कर रहे हो क्योंकि तुम्हें मुझसे कुछ चाहिए है ना। तो वार्डम कहता है हाँ। तो सुरासिट की मॉम कहती है अभी तुमने काम पूरा ही नहीं किया है तो मैं क्यों दूँ। तो वार्डम कहता है मुझे पता है कि तुम मेरे घर के पेपर्स इतनी आसानी से नहीं दोगी, तो मैंने डिसाइड किया है कि तुम मुझे पेमेंट दोगी, और उसे पैसे मांगता है। तो सुरासिट की मॉम कहती है पेमेंट तो तुम्हें मुझे देनी है क्योंकि घर तो तुम्हें खरीदना है ना। तो वार्डम कहता है कि अगर मैं कहूँ कि मुझे घर नहीं चाहिए तो, और अगर मैंने सुरासिट को तुम्हारे प्लान के बारे में बता दिया तो क्या होगा। तो सुरासिट की मॉम को वार्डम को पैसे देने ही पड़ते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि सिमाला के डैड को टेसनाई का कॉल आता है और वो उनसे पूछता है कि सिमाला कहाँ है। तो डैड कहते हैं वो घर से भाग गई है, मैं भी उसे ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ, मैंने उसे बहुत समझाने की कोशिश की कि वो तुम्हें चूज़ करे पर वो भाग गई। ये बात सिमाला की मॉम सुन लेती है। तो टेसनाई डैड को धमकाता है। तो डैड कहते हैं मुझे थोड़ा टाइम दे दो, मैं उसे ढूंढ लूँगा। फिर हम देखते हैं कि सिमाला की मॉम डैड से झगड़ने लगती है और कहती है कि तुम एक अच्छे पिता हो ही नहीं, और हाथापाई करने लगती है। और हाथापाई में सिमाला के मॉम के हाथ में ग्लास का टुकड़ा घुसकर हाथ में चोट आ जाती है। अगले सीन में हम देखते हैं कि सुरासिट सिमाला के घर पर आके पूछता है कि क्या सिमाला के बारे में कुछ पता चला, तो डैड कहते हैं अभी तक तो नहीं, पर जल्द ही पता लग जाएगा और मैं तुम्हें बता दूंगा। तो सुरासिट कहता है कि हमें पुलिस में कंप्लेन करनी चाहिए, पर डैड कहते हैं नहीं, हमें इतनी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। सिमाला की मॉम चाहकर भी सुरासिट से कुछ कह नहीं पा रही होती है। जाते वक्त सुरासिट के मॉम के हाथ में आई चोट को सुरासिट देख लेता है। चोट बहुत गहरी होती है तो वो ज़बरदस्ती उन्हें प्राइवेट हॉस्पिटल ले जाता है और उन्हें मेडिसिन भी खरीद कर देता है। जाते वक्त सिमाला की मॉम उसे थैंक्स कह देती है और ये भी कहती है कि सिमाला ने ये सब फोर्सफुली किया होगा, उसे कोई चॉइस नहीं है। तो सुरासिट कहता है मैं समझ सकता हूँ और मॉम को दिलासा देकर वहाँ से चला जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि वार्डम सिमाला को जाकर सब बता देता है कि उसने कैसे सुरासिट के मॉम से पैसे लिए। तभी सिमाला को सुरासिट की कॉल आती है पर वो रिसीव नहीं करती, तो सुरासिट उसे मैसेज कर देता है कि उसके मॉम के हाथ में चोट आई थी और वो उन्हें हॉस्पिटल ले गया था और तुम्हारी मॉम बहुत परेशान है और बीमार भी। तो सिमाला परेशान हो रही होती है। तो वार्डम उसे पूछता है कि क्या तुम्हें अपने मॉम से मिलना है, तो सिमाला कहती है नहीं, सुरासिट उनकी केयर ले रहा है ना, तो वो ठीक होगी। फिर हम देखते हैं कि वार्डम को तेसनाई की मॉम का कॉल आता है तो वो बाहर चला जाता है। तो तेसनाई की मॉम कहती है कि बहुत दिन हुए मुझसे मिले नहीं और मुझे अवॉइड क्यों कर रहे हो। तो वार्डम कहता है मैं बिज़ी हूँ। तो तेसनाई की मॉम कहती है कि ठीक है, तो मैं आकर तुम्हारे मॉम को तुम्हारे बारे में सब बता दूंगी। तो वार्डम कहता है ठीक है, मैं आज आ जाऊंगा आज रात। फिर हम देखते हैं कि वार्डम तेसनाई के मॉम के साथ डिनर पर चला जाता है। उसे चुप सा देखकर तेसनाई की मॉम पूछती है कि क्या बात है, तुम चुप क्यों हो, और पूछती है कि क्या तुम्हें पैसे कम पड़ रहे हैं और पैसे निकाल कर देती है। पर वार्डम मना करके कहता है कि मैं आज से तुम्हारे पास नहीं आऊँगा और कुछ एक्सेप्ट भी नहीं करूँगा, हमारी रिलेशनशिप यहाँ ख़त्म होती है और जाने लगता है। पर तेसनाई की मॉम उसे रोक कर कहती है कि मैं तुम्हें तुम्हारा घर वापस लेने में मदद करूंगी।
करूँगी।
वार्डो मना कर देता है और कहता है कि तुमने मेरे लिए जो भी किया उसके लिए शुक्रिया, और जाने लगता है। पर तेसनाई की मॉम उसे रोकने लगती है, पर वार्डोम वहाँ से चला जाता है। बाहर आकर तेसनाई की मॉम वार्डोम को पीछे से हक करके रोने लगती है कि मत जाओ, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। तो वार्डोम उसे संभलने ही वाला होता है, तभी सिमाला वहाँ आकर उन्हें देख लेती है। तो तेसनाई की मॉम सिमाला को वार्डोम और उसके रिश्ते के बारे में बताकर ये कहती है कि प्लीज़ सिमाला, मुझे इस आदमी के साथ रहने दो। तो सिमाला शॉक होकर वहाँ से चली जाती है। वार्डोम भी उसके पीछे जाने लगता है, पर तेसनाई की मॉम वार्डोम को रोकने लगती है, पर वार्डोम उसके पीछे चला ही जाता है। घर जाकर देखता है तो सिमाला अपना बैग पैक करके वहाँ से जा रही होती है। तो वार्डोम उसे रोकने लगता है, पर सिमाला उससे झगड़ने लगती है। तो वार्डोम उसे बड़ी ही मुश्किल से समझाता है कि उसने ये सिर्फ पैसों के लिए किया है और उसे तेसनाई के मॉम के लिए कोई कोई फीलिंग्स नहीं है, सिर्फ मजबूरी में उसने ये किया है। और सिमाला से कह भी देता है कि वो सिर्फ उसे ही चाहता है। यह सुनकर सिमाला को भी अच्छा फील होता है। फिर वार्डम उसे कहता है कि वो सिर्फ उसकी केयर लेना चाहता है और उसे पूछता है कि क्या उसे लगता है कि वो उसकी केयर ले पाएगा, तो सिमाला उसे किस कर देती है और दोनों इंटीमेट भी हो जाते हैं। सुबह उठकर वार्डम सिमाला के फोरहेड पर किस करके उसे गुड मॉर्निंग विश करके कहता है कि वो उसकी अच्छे से केयर करेगा। यहाँ हम देखते हैं कि तेसनाई के मॉम को पता चल जाता है कि सुरासिट की मॉम ने मॉर्गेज भरकर वार्डोम का घर खरीद लिया है। तो वो जाकर सुरासिट की मॉम से झगड़ने लगती है और दोनों में बहुत ही ज़्यादा हाथापाई हो जाती है। दोनों एक दूसरे को बुरा कहकर मारपीट भी करते हैं। तो फाइनली सुरासिट की मॉम तेसनाई के मॉम से कहती है कि हम क्यों झगड़ रहे हैं जब हमारा दुश्मन एक ही है और वो है सिमाला। हम अगर साथ में आए तो मैं सिमाला को मेरे बेटे से दूर कर सकती हूँ और तुम वार्डोम से। अगले सीन में हम देखते हैं कि सुरासिट सिमाला के मॉम की तबीयत के बारे में पूछने उसके घर जाता है। तभी सिमाला की मॉम सुरासिट से कहती है कि प्लीज़ मेरे हस्बैंड से मत कहना, पर मुझे लगता है कि शायद सिमाला तेसनाई की वजह से भाग गई है। मैंने मेरे हस्बैंड को तेसनाई से फ़ोन पर बात करते हुए सुना था। तो सुरासिट ये सुनकर सीधा तेसनाई के घर चला जाता है और उसे पूछता है कि बताओ सिमाला कहाँ है और तुमने क्या किया है उसके साथ। तो तेसनाई कहता है कि मैंने उसके साथ रात बिताई है और मैं इतना रफ था कि वो डर कर भाग गई। तो सुरासिट कहता है कि सिमाला ऐसे किसी के साथ नहीं सो सकती, तुमने उसके साथ ज़बरदस्ती की होगी और उसे चाटा मार देता है। तो दोनों में बहुत ही बड़ी फाइट होती है। तेसनाई भी सुरासिट के मुंह पर चाटे मारकर उसे इंजोर्ड कर देता है और कहता है कि तुम उसकी इतनी केयर क्यों कर रहे हो, उसने तुम्हें और मुझे भी धोखा दिया है, तो मैं उस कॉन आर्टिस्ट लड़की को ऐसे ही ट्रीट करना ठीक समझता हूँ और मैं नहीं जानता कि वो कहाँ है। फिर हम देखते हैं कि सुरासिट घर आकर अपने जख्म ठीक कर रहा होता है तो उसकी मॉम आकर पूछने लगती है कि ये क्या हुआ, किसने किया। तो सुरासिट कहता है कि ये सब आपकी वजह से हुआ है, आपने सिमाला को सबके सामने एक्सपोज किया, इसलिए सब लोग उसे गंदी नज़र से देखकर ऐसे ट्रीट करते हैं कि वो कोई कॉन आर्टिस्ट है। तो मॉम उसे समझाने की कोशिश करती है। तो सुरासिट कहता है कि अगर आप चाहती हो कि मैं हर्ट ना हूँ तो सिमाला को ढूंढने में मेरी मदद करिए। तो मॉम कहती है कि ऐसे क्यों कर रहे हो। तो सुरासिट कहता है कि आप अगर उसे अच्छे से ट्रीट करते तो मैं इस सिचुएशन में नहीं होता। तो मॉम कहती है मैंने ये सब तुम्हारे लिए किया है। तो सुरासिट कहता है आपने मेरे लिए नहीं बल्कि अपने प्लेजर के लिए किया है, और वहाँ से चला जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि तेसनाई सिमाला के डैड को कॉल करके पूछता है कि क्या सिमाला का कुछ पता चला, तो डैड कहते हैं मैं ढूंढ रहा हूँ। तो तेसनाई उसे फिर से धमकी देता है कि तुम मेरी पावर जानते हो ना, मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगा। फिर हम देखते हैं कि डैड परेशान होकर बोनेट से पूछते हैं कि क्या तुम्हें कोई पावरफुल इंसान पस-, पता है जिसकी मदद से हम तेसनाई को टैकल कर सकते हैं। तो बोनेट कहता है मैं तो सिर्फ तमनून को जानता हूँ। अब तमनून वॉर्डम के डैड होते हैं। तो सिमाला के डैड तमनून से मिलने उसके घर चले जाते हैं और डोरबेल बजाते हैं। तभी हम देखते हैं कि सिमाला और वॉर्डम ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं। डोरबेल सुनकर सिमाला डर जाती है। तो वॉर्डम कहता है तुम यही रहो, मैं देखता हूँ, और जाकर डोर ओपन करता है। तो सिमाला के डैड पूछते हैं कि क्या तमनून घर पर है। तो सिमाला डरकर छिप जाती है और हम देखते हैं कि वॉर्डम की मॉम भी बाहर आ जाती है। और इसी के साथ ये एपिसोड यहाँ ख़त्म होता है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलते हैं फिर अगले एपिसोड में।